आज के इस नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये जो पेपर है DSSSB 2017 का पेपर है और उस वक्त ये ऑफलाइन पेपर होते थे, अभी तो ऑनलाइन पेपर होने लग गए हैं। और इस जो है इस पेपर में जो है टोटल जो है 100 क्वेश्चन आर्ट के दिए गए हैं। और आज के इस वीडियो में ये Part 1 video है, इसमें 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और, और जो है अगले नेक्स्ट वाले वीडियो में 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट में दोनों तरफ क्वेश्चन दिया गया है, दोनों को साथ ही जो है सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये नया वीडियो। तो जो पहला क्वेश्चन है वो है दीदारगंज ये अच्छी जो मूर्ति है किससे बनी है? तो आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा चमकदार बलुआ पत्थर, यानी कि सी वाला ऑप्शन सही है। अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा कला आंदोलन कोलाज, फोंटामांटेज एवं समूहीकरण का विकसित तकनीक है? और इसका जो है ये डाडिज्म है, यानी कि डाडी दादाइज्म आप कह सकते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है, किस विधि में तेल रंग के साथ मोम का मिश्रण उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये दग्ध है, हिंदी में लिखा हुआ है और अंग्रेजी में इनकॉस्टिक होगा। और यहाँ पे 107 नंबर पे आप देखिए, गार्डियस फिगर मूर्ति ज़्यादातर मंदिरों के बाहर दिखाई देता है, उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे द्वारपाल इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डिजिटल फोटोग्राफी के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग बैच प्रोसेसिंग के लिए सर्वाधिक किया जाता है? और इसका जो सही जवाब है लाइटरूम, यानी कि बी वाला ऑप्शन सही है। अगला है, रामकिंकर बैज का कलात्मक निर्माण किस आदिवासी वर्ग से प्रेरित है? तो संथाल हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, समूहीकरण के साथ कौन सी सामग्री जुड़ी है? तो ये हो जाएगा रद्दी धातु, बी वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, सूखे पोस्टर बनाने के लिए रंग द्रव्य के साथ कार्बनिक जोड़ और नींबू को लगाने की विधि को क्या कहते हैं? तो फ्रेस्को सीको। नेक्स्ट है, दुर्गा मंदिर ऐहोल के लिए कौन सा सत्य नहीं है? तो ये हो जाएगा सी नंबर, मुख्य देवी दुर्गा माँ। नेक्स्ट है, गगनेंद्र नाथ टैगोर का जादूगर किस यूरोपियन शैली से प्रभावित है? तो सी नंबर सही हो जाएगा, क्यूबिज्म। अगला जो क्वेश्चन है, ब्राक का अग्रणी किस तकनीक का था? तो यहाँ पे क्यूबिज्म हो जाएगा। अगला है, रंगमाला चित्रकला की शैली राजस्थानी चित्रकला के किस उपघराने से संबंधित है? तो यह हो जाएगा आपका बूंदी।
नेक्स्ट है सिंधु घाटी स्थल उत्तर प्रदेश में पाया गया है, तो ये है आपका ए नंबर आलमगीरपुर में। कौन सा जोड़ा जो है इसमें से असंगत है? तो ये हो जाएगा आपका गोया का नीलकमल। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो की मूर्तिकला जो है डांसिंग गर्ल किस श्रेणी की है? तो ये कांस्य में बनी है। और यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है कौन सा जोड़ा असंगत है इसमें से? तो ये अमृता शेरगिल का पहला वाला ऑप्शन। नेक्स्ट है पद्मपाणि बोधिसत्व चित्रकला जो है अजंता गुफा में कहाँ स्थित है? तो गुफा संख्या एक में स्थित है। नेक्स्ट है एंडी वारहोल किससे संबंधित हैं? तो पॉप कला से संबंधित हैं। अगला जो क्वेश्चन है प्रसिद्ध गुफा हाथी खाना किसका भाग है? तो ये बाघ गुफा के अंतर्गत आता है। अगला जो क्वेश्चन है मुद्रण में सर्वाधिक कौन सा रंग मोड उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे सी एम वाई के हो जाएगा, यानी कि डी नंबर सही है ऑप्शन। अगला है पाल चित्रकला की शैली आधारित है बुद्ध। और यहाँ पे नेक्स्ट है डयागोनल रेखा छाप पैदा करती है, यहाँ पे बेचैनी लिखा हुआ है, ये बेचैनी हो जाएगा। अगला है फ्रेस्को चित्रकला लगभग है लेकिन अपूर्णता सूखा प्लास्टर कहलाता है, तो यह आपका मेजो फ्रेस्को हो जाएगा। अगला है फोटोग्राफर मिश्रण है, यहाँ पे ये वाला बी वाला सही हो जाएगा, चित्रकला एवं गहनता। अगला है चित्रकला का वह भाग जहाँ बहुत प्रबल रोशनी चित्रित होता है क्या कहलाता है? तो हाईलाइट। नेक्स्ट है एक computer based graphic program Photoshop की तरह यदि व्यापक श्रेणी की छवि संकुचित हो जाती है तो क्या होगा? यहाँ पे विरोध में कमी, बी वाला सही है। अगला है किस चित्रकला तकनीक में अपारदर्शी रंग द्रव्य के साथ गोंद जोड़ मिलाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा घूंची। अगला है यदि एच एस वी का मान जीरो ट्वेंटी फिफ्टी से बदलकर जीरो एट्टी फिफ्टी हो जाता है तो कंप्यूटर मॉनिटर पर क्या परिवर्तन दिखेगा? तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही हो रहा है वो है आपका बी नंबर, कम तीव्र से ज़्यादा तीव्र लाल। अगला जो क्वेश्चन है एक चित्रकला चाकू का व्यापक प्रयोग होता है और इसका जो सही जवाब हो जाएगा इम्पैस्टो। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, कौन सी मुद्रण प्रक्रिया हाइड्रोफोबिक एवं हाइड्रोफिलिक सतह के निर्माण पर आधारित है? तो लिथोग्राफी हो जाएगा। और यहाँ पे है उथला डॉफ या डी ओ एफ या बोके प्रभाव के लिए सर्वाधिक कौन सा लेंस अपर्चर सही है? तो ये पहला वाला एफ टू पॉइंट जीरो अपर्चर।
और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुद्रण प्रक्रिया जिसमें नाली को काटा जाता है मुद्रण में स्याही को पकड़े रखने के लिए, तो यहाँ पे गहनता हो जाएगा, यानी कि बी वाला सही है। और यहाँ पे देखिए लैंडस्केप फोटो में धुंधलापन कम करने के लिए कौन सा फिल्टर का प्रयोग किया जाता है, तो पोलराइजर फिल्टर यहाँ पे प्रयोग होता है। नेक्स्ट देखते हैं, तो ये है आपका बनी ठनी चित्रकला किस घराने से है, तो किशनगढ़। और यहाँ पे व्यक्तिपरक परिप्रेक्ष्य से विश्व का चित्रण एवं भावनात्मक प्रभाव के लिए विरूपीकरण का प्रयोग एक सुविधा है, और इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा अभिव्यक्तिवाद। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादामी गुफा बनाया गया था, तो ये आपका चालुक्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सतीश गुजराल द्वारा बनाई गई चित्रकारी है, इसमें से काला चांद। और यहाँ पे देखिए मजिशियन जैसे क्यूबिस्ट चित्रकारी के लिए गगनेंद्र नाथ ने किस तकनीक का प्रयोग किया, तो यहाँ पे टेम्पर है, ये टेम्पर है, टेम्परा मान लीजिए, ये मजिशियन है, मजिशियन लिखा हुआ है। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे देख लीजिए, साइड में राइट साइड में श्रम की विजय मूर्ति किसने बनाई है, तो देवी प्रसाद राय चौधरी ने। और अगला जो क्वेश्चन है, महाबलीपुरम में गंगा पैनल के अवरोही स्रोत में होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, अर्जुन की तपस्या। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे, प्रांतीय मुगल शैली चित्रकला किसके शासनकाल में विकसित हुई, तो यहाँ पे औरंगजेब हो जाएगा सही ऑप्शन। और अगला जो क्वेश्चन है, सिंधु घाटी पशुपति सीलों पर कौन सा पशु उपस्थित नहीं है, तो ये आपका शेर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, इम्प्रेशन द सनराइज किसका है, तो ये मोने का है। और यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है, कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन किसकी चित्रकारी है, तो ये मिस्किन की है। तो टोटल जो है यहाँ पे एक जो है क्वेश्चन हो चुके हैं, चौवालीस क्वेश्चन लगभग हो चुके हैं। तो अगले वाले नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी के जो क्वेश्चन है उसको हम सॉल्व करेंगे। तो आज के बस वीडियो में इतना ही था। अगर कोई सवाल है तो सुझाव हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।